असलाम अलेकुम मेरा नाम है डॉक्टर मुहमाद अमार्तोफैल और मैं जर्मेनी से आपके सामने हाज़रू आज हमारे पास जो हमारे गेस्ट हैं वो हैं सैफ भाई अबिसली इनका बैग्राउंड पूछेंगे और यह जर्मेनी में किस तरीके से हैं यह सब चीजें हम डिसकस करने वाले हैं इस व्लोग के अंदर यह व्लोग असल में आपको कुछ स्पेसिफिक इंफरमेशन देने वाला है कि आपने जर्मेनी में क्यूं आना है कैसे आना है और अपने आपको कैसे बिल्ड करना है तो हम स्टार्ट करते हैं टाइम जाय किये बिना सैफ भाई क्या है ठीक ठागे है अल्हम्दिल्ला थैंक्यू सो मच फॉर कमिंग यह और मेरा पहला क्वेस्चिन आपसे यही है कि यार आपका बैग्राउंड क्या है और सैफ नाम का मतलब क्या है कैसे नाम पड़ा सैफ का मतलबaying पर्स संह थेंक्स आइंग्र में सैक्रिए अल्वार बड़ा पनी मतलब है बट सैफ नाम अम अलबड़ सार्व स्टुएर्ड और मेरा तालूंग्छि से मेरा ने चाराची से मैं कराची से मैं बैचलERS कीया यृआ से एंप्सेंटर साइंस में तो आपने जैसे के बताय कि कराची से आप आए तो कराची के अंदर job market कैसी है आप के field के अंदर मेरे किया से बहुत च्याहिए क्योंकि कराची के दर जाहतर लोग जो काम करते हैं, तो आपको पाकिस्तनी job market का भी थोड़ा अंदाजा होगा कि IT-sector के अंदर लोग हर बंदा धड़ा धड़ा आईटी के अंदर आ रहे हैं तो आप क्या देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर रहते हुए आईटी का फ्यूचर क्या है मेरे क्याल से फ्यूचर काफी अच्छा है है in terms of the services we provide क्योंकि जाहतर company services provide कर रही है US की companies को European companies को so that's quite good the only problem is कि वहाँ पर research काम जादा नहीं है so if somebody wants to do research then Pakistan might not be for you but अगर आपको simple job करनी आपको growth करनी है practical काम करने then Karachi कंदर आपको रहने तो why not I think it's a good place to be obviously आपने Pakistan का नाम लिया और obviously Pakistan के job market को हमने देखा so question मेरा यह है कि Pakistan में different family cultures say for example आपका middle class है lower middle class है upper middle class है and then you have elite class in Pakistan so if you allow me I would like to ask you कि आप किस family culture से तालोग रिखते हैं और आप कैसे किसी को बता सकेंगे कि यार खुद को build करना तो क्या करना चाहिए okay so वैसे मेरा उर्दू speaking family से तालोग है और कराची के नदाब तर लोग families उर्दू speaking होती है और अगर मैं level wise बात करो तो मेरा upper middle class family से तालोग है यह बात जरूरी आपर नोट करना जरूरी है कि जो blocked account के पैसे होते हैं कुछ लोग अपने अमा बस से लेते मैंने खुछ जमा किये थे from my job Alhamdulillah मेरी job was quite good तो मैंने एक साल के पैसे जमा कर ली थे बट यह बाज भी consider करना जरूरी है उस time euro का rate था 135 और उस time blocked account था around 8000 so it was quite easy कि आप 1.5 साल में पैसे जमा कर सकते हैं अभी it's very difficult तो अगर किसी को relate करना है तो वो relate इस तरह कर सकता है अब इस वाकत मेरे खाल से जो euro का rate है वो 294, 2300, 01 something like that it's double or I would say 2.5 around तो अब अगर कोई block amount range करना चाहे how can they do that? So, सबसे पहले तो आप अपने रिष्टेदारों से एकटे कर सकते हैं सबसे इसकी असान दर्गी भी है कि आपको 40 lakh रुपे चाहिए 10-20,00,00 तो आपके पाँ अपने होंगे for example जो आप parents से ले सकते हैं second thing आप अपने रिष्टेदारों से अगर आप तीन रिष्टेदार जमा कर लें जिनसे आप 3-3,00,00 रुपे ले लें तो 10,000 euro तो आपके सीधे होगा है exactly तो आप इस तरह के hack है एक और hack है कि यहां पर जो आपके student दोस्त रहते हैं आप तीन दोस्तों से 2-2,000 euro पकड़ लें once you come here it's very easy to find a job here और आप ऐसे वापस भी कर सकते हैं बहुत असाही से एक साल के अंदर सबर्दस जी तो साहब भाई आपसे मेरा एक और important question है कि आपने higher studies के लिए Germany को ही choose क्यों किया honestly speaking मुझे इतना exposure नहीं था at that point in time तो मेरे father ने मुझे force किया कि नहीं तुम Germany जाओ उन्होंने Germany क्यों choose किया क्योंकि उनके ख्याल से Europe was very ahead in technology उनको पता था कि आप Germany जाओगे तो आपके perspective अच्छे हो सकते है in the future मुझे नहीं पता था मेरे अबने मुझे force कि नहीं तुम जाओ तुम्हारे पास अगर पैसे है time है तो now is the time to do it तो मैंने Abba की सुन ली उस time पे मैं थोड़ा सा इतना rebellious बच्चा नहीं था उसके बाद मैं उस time पे या पर working student job कर रहा था और university में research भी कर रहा था जो कि मैं अभी भी कर रहा हूँ as a full time visa के ओपर सब्सक्राइब तो I do full time not full time part time research at the university और मैं 20 घंटे university में अपनी किसी software house में job भी कर रहा था in the last four years उसके बाद I got an opportunity for blue card मुझे एक software developer में full time job मिल गई I had a chance to convert my visa मैंने अपने visa convert किया और अभी भी मैं full time job करता हूँ software developer full stack और साथ में university में research आ काम भी करता हूँ तो आपका अच्छा खासा vast experience है अब आप हमें बताएं के students को Germany के अंदर क्यों आना चाहिए सबसे पहले दर यह है कि अगर आप informatic के हैं मतलब आप computer science के हैं IT के हैं तो Germany के अंदर अभी there's a huge gap here क्योंकि आपने बहुत बताया हुआ कि Germany technology में इतना आगे नहीं है इंको digitalization की बहुत जरूवत है they are 10 years behind the USA market exactly so अगर आप Germany आते तो यहां पर बहुत सारी opportunities open है और नई नई companies आ रही है government invest कर रही है पैसे to digitalize their operations so अब उस बहते पानी में हाथ दो सकते है maybe 10 years down the line यह ना हो बट अभी यह चीज़ हो रही है अगर आपको less money में जादर value for money चाहिए then Germany is a good way to go जबर्दस्ट अच्छा तो job market की बात हमने पहले की कि पाकिसान के अंदर job market अच्छी खासी है तो अगर हम comparison करें Pakistan versus Germany in IT sectors तो job market Germany की कितने गुना अच्छी है obviously अच्छी तो होगी क्योंकि developed country है economy भी अच्छी खासी है कितने गुना ज्यादा है और ऐसे पाकिस्तानी आपको अगर जर्मन नहीं आती तो क्या आप जॉब इसली यहां पर grab कर सकते हैं सबसे बेले चीज़ तो यह क्योंकि जर्मनी के पास और companies के पास यहां पर पैसे हैं to invest in the employees as well तो वो tools भी ऐसे यूज़ करते हैं नहीं हम मुझे पैसे ले लो लेकिन मुझे quality product दे लो तो आप already best tools पर काम कर रहे हैं जो के market में चल रहे हैं सबसे पहले चीज़ सही है दूसरा यह था कि अगर पाकिस्तानी बच्छा को आता है यहां पर तो उसे German skills नहीं आती तो वो किस तरीके से job grab कर सकते हैं बहुत सारे तरीके आप पाकिसान से बैठे बैठे भी direct job कर सकते हैं जोब ले सकते हैं उसके job search visa पर आप यहां पर आके job search कर सकते हैं अगर आप पाकिसान से बैठे बैठे apply करना चाहते हैं तो you can apply directly job from there अग अनलेस आप यहाँ पर Master's as a Master's student आजाएं या study visa पर आजाएं तो फिर आप यहाँ पर part-time job कर सकते हैं फिर you can convert that into a full-time job, so यह सारे तरीके हैं यहाँ पर आने के, जी तो सैफ भाई मेरा एक बहुत important question है जो मुझसे कई दफा लोगों ने पूछा that is related to study abroad especially in Germany, तो अगर आप एक ऐसा बन्दा जिसको कुछ नहीं बता जर्मनी आने के लिए, उसको procedure पूरा जर्मनी आने का और study में मतलब किसी भी Master's degree Bachelor's degree या PhD degree आपका जिसमें experience आपको ज्यादा लगता है, obviously I would recommend कि Master's degree के बारे बता है तो आप बता सकते हैं कुछ चीदा चीदा point या कोई important points that that person should have in their mind or in his or her mind, कि वो ये वाले point अगर आप follow कर लें, तो आपके लिए जर्मनी में admission लेना easy हो जाएगा सबसे पहले तो पैसे का दिमाग में आदे कितने पैसे खर्च होंगे, सबसे पहले तो में भी apply कर सकते हैं, आपको पाकिसान में कुछ documents चाहिए होंगे, और documents क्या होंगे, कि आपकी degree और आपकी transcript अटेस्ट होनी चाहिए from HEC, MOFA से भी? MOFA से ज़रुरी नहीं है, and you need IELTS as well, आप बगर IELTS के भी कर सकते हैं, बढ़ आपको IELTS सही है, so एक आपके पास HEC के documents हो गए, दूसरा आपके पास IELTS हो गया, that दो जार्दा, only two documents you need to apply here, apply में करना क्या होता है, कि एक company होती है, Uniasist, हमारी HEC type की company होती है, link दे देंगे, I'm description, yes, Uniasist को आप documents भेजते हैं, वो आपके documents, आपकी CGPA, पाकिसानी CGPA, convert करते हैं into a German CGPA, तो for example, आपकी 3A out of 4, तो वो convert करेंगे जर्मनी के अंदर, German CGPA के अंदर, German CGPA convert करने के बाद, वो आपके documents, वो ही लोग, यूशिटी को भेजते हैं, जैसे आपने तीन जगा अप्लाई किया, तो वो ही पहले तो आपको documents की बात कर लूँ, HEC चाहिए आपको, दूसरा आपको IELTS चाहिए, दोनों चीज़ें आपको documents, Uniassist भेजने, दूसरा तरीका यह है कि अगर आपको directly apply कर रहे हो, तो आप direct apply करने के लिए, यही दोनों documents, आप उनको directly भेज़ोगे, अब आप उनके portal पे भी upload कर सकते हो, हाट को भी भेज़ सकते हो, depend करता है, university क्या मांगती है, this is the only process you need, अब सवाल ही आजएगा कि मैं university search कहाँ पे करूँ, तो there is a website called dad, d-a-a-d.de, जिसका link आप description ने दे दिएगा, वहाँ पर जाके आप filter लगाएं, जो आपको पढ़ना है, वहाँ पे fees का filter लगाएं, share का filter लगाएं, जो आपको पढ़ना है, उसका filter लगाएं, language का filter लगाएं, हजारों courses आ जाजएंगे, exactly, language का filter से मुराद आपका, English select करें, English select करें, unless आप उजर्मन में करना हो, this is the only process you need to apply, once you apply, आपको admission letter आते है, फिर आप simply, अपने embassy जाते हो German, Islamabad embassy या कराची embassy, आपे appointment लेते हो, पैसे जमा कराते हो, blocked account के, and then you are here, so it's a very small process, very simple process, और आपको consultant हाइर करने की बजरूरत नहीं है, in my opinion, आप सब काम खुद भी कर सकते हैं, ठीक है, आपने बोला कि तग्रीबन साड़े 11,000 योरो लगता है, इसके अंदर आपका block account की भी फी है, और सारे visa fee भी है, airfare, everything included, तो साड़े 11,000 योरो जब भी आप आना चाहें जर्मनी के अंदर, तो इसको multiply कर लें, गूगल पर जाके लेखें, योरो टो पी के आर, तो आपको amount पता चल देगे, एक और चीज़ मुझे पताईएगा, कि block account पाकिस्तान में रहते हुए, पाकिस्तानी बैंक का होता है, या German bank का होता है, पैसे आपको जर्मनी के अंदर, ट्रांसफर करने है, आप चाहे आप वो Western Union से ट्रांसफर करें, या आप पाकिस्तानी बैंक से बात करें, किसी भी HBL से बात करने किसी भी बैंक से, और वह पैसे ट्रांसफर कर देंगे into a German account, यहाँ पे different companies है, आप उनसे बात करते हैं कि मुझे आपके पास अकाउंट खुलवाना है इसका नामी ब्लॉक्ड अकाउंट है एवरीबडी नोस अबाउट इस क्योंकि गर्वर्मेंट की तरफ से ऑफिशल नेम इस ब्लॉक्ड अकाउंट तो आप ब्लॉक्ड अकाउंट की जर्मन कंपनीज भूनते हैं वहाँ पर आप पाकिस्तान से पैसे यहाँ पर ट्रांसफर करते हैं 11,000 एक दफ़ाँ उनके पास आजाते हैं तो एक हफ़ते में कन्फरमेशन आपको भीज़ जेते हैं आपके पैसे यहाँ पर आ गए ब्लॉक्ड अकाउंट का मतलब यह है वैसे जिनको नहीं पता कि एवरी मन्थ यू गेट इस मनी बैक तो आपने फॉर एग्जेंबल 11,000 ब्लॉक्ड कराएं में तो हर महीने आपको आराउंट 900 यूरो आपके अकाउंट में वापस आते रहेंगे क्योंकि ब्लॉक्ड अकाउंट का मकसद यह क्योंकि जर्मनी में पढ़ाई फ्री है तो आपको जो पैसे वापस करेगी गवर्मेंट वो सिर्व आपके रहाईश के पैसे हैं रहाईश के खाने के ब्लॉक अकाउंट की इसकी एक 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 एकजैंपल में भी देता होता हूंगा अब यह समझे कि आपके पेरेंट्स आपकी पॉकेट बनी जर्मन यूनिवर्स्टीज को पकड़ा रहें कि हमारा बच्चा आ रहा है आपने पर मन्त इसको पैसे देते रह यह सब्सक्रान यह सब्सक्राइब यह दिशनले को वेस्टर यूणियन को फी काटेगी यह बैंक काटेगा तो वह साड़े 15000 के अंदर है कि पैसे उपर चले तो जो फीस की बात बेसिकली आपने की है तो वेस्टर्ण यूनियन बहुत गंदा रेट देता है एक और गुवर्मेंट का लॉई है कि अगर आप एडुकेशन पर्फिस के लिए पाकिसान से बाहर पैसे भेज रहे हैं इसके बहुत सारे हैक्स हैं जो हर हैक्स हर बैंक का अपना तरीका है तो कुछ बैंक आपको डिफेंट तरीके बता सकते हैं आप अठ्य पर्फिस के लिए बेज़ रहे हैं अपने ही अकाउंट से अपने आकाउंट में तो शायद नहीं कटते हैं अगर किसी और क्यारी अकाऊंट से अपने अकाउंट में भेज represented अपके अर्वा तो कोण बहूंइन के आ लेल तो आपके पास accommodation है. Accommodation के अंदर जो आप घड़ लेंगे for example. Second आपका खर्चा है health insurance. ये दो चीजें तो आपको pay करनी ही करनी है. Germany के अंदर it's very essential कि हर बंदे के पास health insurance होई हो. तो 100 euros वो हो गए. Accommodation 300, 400 की. Depending on the city. Depending on the city and where you live in the city as well. बाकी आप खाने पीने पर खर्च करते हैं. और कुछ extra curriculars पर खर्च करते हैं. जैसा आपने कोई sports कर लिया. आप कोई travel पर चले गए. आपने कोई चीज खरीद ली for example. तो ये चार main खर्चें. और यहाँ पर आने का जब आप job करते हैं. तो यू earn about 1000 euros. और आपका टोटल खर्चा round 700 से 800 होता है. तो यू can still save some money. सैफ भाई, एक important question मेरा ये है कि जब आप जर्मनी में आते हैं as a student. फी आपको यूनिवस्टी में कोई नहीं देनी पर नहीं. आप ये अपने खराजात आपने बता दिया. अब मुझे ये बताएं कि यहाँ भी रहते हुए as a student. मैं अपने जो studies को continue करने के साथ-साथ मैं कितने घंटे job करना मुझे अलाओ है as a student और मैं कितने पैसे generate कर सकता हूँ. सालाना हम 140 दिन full days काम कर सकते हैं जर्मनी में. 140 full day का मतलब है कि हर महीने around 82-85 घंटे हो गए पर महीने. विच मेंस कि आप हर हफ़ते around 20-25 घंटे काम कर सकते हैं. 20-25 घंटे काम करने का मतलब है कि आप 2-5 दिन काम कर रहे हैं in the whole week. बाकी टाइम आप अपनी पढ़ाई पर लगा रहे हैं. इंकम कितनी जनरेट कर सकते हैं तो यूजली वर्किंग स्टूरेंट की पोजिशन अगर आप अपनी डेस्ट जॉब कर रहे हैं, अपनी फील्ड की जॉब कर रहे हैं. So you earned around 1000 euros. 1000 से लेके 1200 euros भी आप कमा सकते हैं, डिपेंड करते हैं आपको घंटे वाइस कितने पैसे मिल रहे हैं. Minimum आपको 12 euros घंटा कमाते हैं, तो अगर आप 12 को multiply कर लें 80 से, क्योंकि आप 80 घंटे महीने में काम कर रहे हैं, तो you earned somewhere around 1000 euros. इसके उपर 10% tax करते हैं, फिर आप अपनी health insurance पे करते हैं, तो आपके पास बैंक में around 900 euros या 850 euros आते हैं, अब अगर आप जादा पैसे कमा रहे हैं, somewhere around 15 euros घंटा जो के usual rate है, तो ये around 1200-1400 euros बन जाता है, जो के पाकिसान ही हिसाब से around 3 lakh रुपे है, 3 lakh, 3 lakh, 3 lakh होगा या 5 lakh भी होगा, taxes बगारा कटने के बाद, अब ये वो salary है किसम की जो पाकिसान में एक assistant professor भी नहीं ले रहा, so it's a win-win situation, it's a win-win situation, और secondly, यहाँ पे एक चीज में और आप से पूछना चाहूँगा, कि किस type की आप job कर सकते हैं, so यहाँ पे 3 main jobs है, सबसे पहली तो आपकी field की job है, let's say क अब आप IT के बंदे हैं, तो आप अपनी field की job कर सकते हैं, आप software developer बन सकते हैं, something like this, यह student jobs की बात कर रहो है, exactly, student jobs की बात हो रही, second, you can work here in odd jobs, और job काम करना कोई गलत चीज नहीं है, लेकिन अगर किसी को अपनी desk की job नहीं मिल रही है, field की, तो आप odd job कर सकते हैं, और job में क होता है, आप restaurant में काम कर लें, आप delivery का काम कर लें, आप cleaning का काम कर लें, इस तरह की different jobs होती है, तीसरी चीज यू can also work at the university, जिस तरह पाकिसान में TA ship, RA ship होती है, यहाँ पर भी होती है, और यहाँ पर कुछ professors research कर रहे होते हैं, कभी वो कहते हैं, कभी वो कहते हैं, कि आप हमा को job देते हैं for some specific hours, और आप उनसे कोई काम लेते हैं, जैसे assignment check करना, या दोस्तों को या अपने जो साथ वाले लोग हैं, जो काम कर रहे हैं, उनको assist करना, जैसा कि सब viewers जानते हैं, कि Germany जो है, वो European Union का part है, शेंजनेरिया के अंदर आता है, तो traveling is one of the main thing, जिसकी वाटा से ल हाँ पर जब आते हैं, तो university की fees बिल्कुल free नहीं होती है, आपको बहुत minimal पैसे देने होते हैं, like 100-200 euro, which is Pakistani 30-40,000 रुपे, 30-60,000 रुपे per semester, यह जो आपका semester ticket एक चीज होती है, यह उसके पैसे होते है, semester ticket क्या होता है, कि आप अपने region में, आपने सूबे में, free में travel कर सकत हैं, तो semester ticket है, उसके अंदर आप almost free travel कर सकते हैं, फिर जो आपको job ticket मिलता है, यह पे एक ticket होता है, जो के 149 euro का होता है, और जो लोग job कर रहे होते हैं, उनको शायद 10-15 euro का मिलता है, उनको subsidy मिलती, company की तरफ से, तो इस पैसे के अंदर भी आप पूरे Germany में, कोई भी train ले सक free of cost, आप कहीं भी ले, रात में, दिन में, आएं जाएं, जो करना है करें, so this is very good, almost everybody has it here, तो यह government की तरफ से subsidy है, to take this ticket, traveling is not only in your city or in Germany, आप traveling यॉरप के अंदर भी कर सकते हैं, क्यूंके जर्मिनी के अंदर से, फ्लाइट बहुत सस्ती हैं, जिसना कराची तो लोहर की company है, बहुत सस्ते में, 20 या 30 योरो में, मतलब 6000 में, 7000 में, even 10 योरो की भी आपको फ्लाइट मिल सकती है, जर्मिनी टू लंडन की, exactly ऐसे ही है, 10 योरो मतलब 3000 रवेगी फ्लाइट है, from here to London, so it's very easy to go around in the Shenzhen area, आप वहाँ पर जाएं, कोई language का भी कोई मस्ला होता, और सबसे important बात, currency is the same, आप योरो में कमाएं, योरो में खर्च करें, आपको कोई transfer करने की जरूबत नहीं है, पैसे, it's super good, और एक चीज़ बता दूँ, यहाँ पर लंडन की बात हुई है, लंडन जो है, वो European Union के अंदर नहीं आया भी, Brexit की वज़ा से, और उससे पहले भी, हम पाकि से एक दफा जर्मनी आया था, सो इटली, मिलान, बर्गैमो एरपोर्ट से मेरे ख्याल से हो कि 12 योरो की टिकट में जो मैंने बस ली थे अपने सिटी से बर्गैमो आने के लिए वो थी 20 योरो की, और 12 योरो की टिकट, मतलब बसीज और ट्रेंज महंगी हैं, फ्लाइट से लेकिन अगर आप देखें, जर्मनी में रहते हुए, जब आपको 49 योरो की टिकट मिलती है, तो बसी और ट्रेंज टोटली फ्री हैं और सिरफ फ्लाइट का हर्च है, आपको ज्यादा पैसे दिन देने पर तो ये ट्रांसपोर्ट का बहुत बड़ा इड्वांटेज है, ब जैसे लग्संबर्ग जाती है, नेधरलेंड्स में एक शहर है, भाह तक ट्रेंज जाती है, फिर उसके बाद अगर आप राइट साइट पर पोलेंड के अंदर भी ट्रेंज जाती है, आस्ट्रिया में सार्सबूर्ग तक भी जाती है, एक और जो इमपोर्टन ग्वेसे इस मेरी एक वरक्शाप थी पाकिसान के अंदर जहां के तग्रीबन दोसो के खरीब लोग थे और मैंने पुछा है कि पासपोर्ट आम में से कितने लोगों के पास है, क्योंकि वरक्शाप का टाइटल था, स्टेडी अबरॉड, बिलीव में सिरफ तीन लोगों ने अपना हाथ खड़ा किया कि हमारे पास पासपोर्ट अब बाकि 197 लोगों के पास पासपोर्ट नहीं था, सो मेरा ये मानना है कि अगर आपने सोच लिया है कि मैंने जर्मनी या किसी भी और कंट्री में स्टडी के लिए जाना है, या मैंने जॉब सर्च करनी है, जिस पर हम डिसकस भी कर जब सारा काम हो गया, एडमिशन मिल गया, आपको यहां पर जर्मन यूनिवस्टी जने लेटर भी दिया, कितना टाइम लगता है और परसीजर क्या है? एक दफा आपके पास आडमिशन लेटर आ गया। second thing you need to do is कि आपको blocked account खुलवाना होता है एक दिखान में blocked account खुलवा लिया पैसे आपने यहां भेज दिये और आपके पास admission letter आगया यह दोनों documents लेके आप इसलामबाद embassy या कराची embassy जाते हैं अगर आप बलोचसान या सिंध से हैं तो आप सिंध आते हैं अगर आप अफगानिस्तान या KPK या पंजाब से हैं तो आप इसलामबाद में appointment लेते हैं तो आप इसलामबाद का थोड़ा सा मसला ही है कि इसलामबाद के अंदर इस टेकिंग अबाउट वन एन आफ इयर्स study visa के आने कलिए कराची के अंदर आपको डेड़ महीने बाद का visa मिल रहे है और इसके लिए जरूरी यह है कि आप बोलें कि मैं तो कराची में appointment ले लूँ लेकिन आप नहीं ले सकता आपका domicile होना चाहिए उस सूबे का अनलेस आप निया domicile वन वालें वह बात हो ले वह जारी बात है tips and tricks है लेकिन अगर आपको कोई relative रहता है तो आप ट्रांसफर होके वहां पे residency show करते है then it could be one of the things but mainly आपका जहां का domicile होता है जहां पे आप काम कर रहे होते हैं जहां पे आपकी family रहती है that's the most important thing exactly so unfortunately इसलावबाद के साथ थोड़ा साथ देर साल का टाइम है but still I would take the bet क्योंकि सस्ते में काम हो रहा है कराची के अंदर it's taking देर देर महीना only तो आप देर महीने के बाद appointment ले सकते हैं एक दफ़ा आपने appointment ले लिया वीजा लगने में बीजन लगते है और वीजा के procedure क्या है कि आपने सिर्फ application दी है वीजा के उसके बाद क्या सीज़एं so application के अंदर documents हो गए आपके सिर्फ documents main चीज होती है documents में आपका admission letter हो गया उनका एक visa application होती है वो भढ़नी होती है list is very easily available internet पे आप link add कर दिएगा 10 documents की list है प्रेटर की हो गई आप यहापे क्या करते है families आपकी थोड़ा family के बारे में information होती है that's mainly it so it's super easy to do that ठीक है अच्छा यह बताएं के बाइन में मिलगी आपने visa application दे दी उसके बाद interviews होते है as a student visa पे जब आप पताई है yes for sure so बहुत सिंपल सापका question answer का session होता है वहाँ पर maybe 10 minutes का and they ask very generic questions in English in English this is very important क्योंकि आपकी पढ़ाई English में तो आपकी तेस्ट क्यार एक्चली IELTS आपने दिया है पास किया तो आप बोल भी सकते हो और मैं आपको अपने बारे में funny story बताता हूँ मुझसे उसने उसी time का आता कि मुझे motivational लिखके दिखाओ कि तुम्हें क्यों जाना है Germany so this is also a thing which could happen with you कि वो आपसे पूछ सकते हैं अभी लिखके बताओ मुझे motivational letter कि तुम्हें क्यों जाना है और वो आपकी English writing skills चेक करेंगे क्यार इसको पता भी है क्या बोल रहा है या नहीं बोल रहा है second चीज मेरे खियाल जासे है adding on that one Pakistan में fake degrees का बड़ा सीन है और वो चेक करते हैं कि आपका background अगर आपने IT लिखे तो आपको IT का कुछ पता भी है कि नहीं लिखे आप उसी IT है तो तनुमा उजदा नहीं पता की होंदा तो चुआ कह रहे हो so that doesn't happen there that's true तो वो चेक करते हैं बकाईदा के इंटर्व्य के दुरान के आप IT के हैं अच्छा आप वहां पे कौन सी युनिवस्टी में जाना है पर यह पूछ सकते हैं कि आपने पैसे कैसे जइनरेट के लिए इतना इम मैटर नहीं करता है but they definitely see your family background क्योंकि अक्सर लोग यह करते हैं कि blocked account जैसे मैंने आपको hack बताए है कि आप इमने दोस्तों से ले लो अब आप बोलें कि मैंने तो घर से पैसे जमा की हैं तो उनको शख हो सकता है कि घर पे तो लोग इतने कमाने वाले ही नहीं है तो यह 40 रुपर कहां से लेगा आ सकता है तो देख आज चेक कि आप कितने ऑनेस्ट हो कितने नहीं हो फिर एक सवाल यह बहुत जरूरी होता है तो उनको स्वागा सा समझाजाएगा कि है थोड़ा सा कुछ शेकी बनदा है तो इसका best answer क्या होगा अगर आपसे कोई पूछता है कि आपका क्या plan after completing your degree तो हमें क्या करना चाहिंगा I think इसका best answer यह है कि पहले मुझे अपनी पढ़ाई कम्पेट करनी है for sure अगर मुझे जर्मनी में opportunities मिलेंगी I will definitely look for them क्योंकि में इससे professional growth होगी अगर मुझे नहीं मिलेगी तो that's completely fine लेकिन मेरे लिए important यह है कि मुझे professional job मिले ताकि मैं अपनी personality develop कर सकूँ and maybe five years down the line मुझे समझ नहीं आएगा तो maybe I move somewhere else but अभी तक का मेरे यह plan that's a good point और यहां पर adding on that मैं एक चीज़ आपको सजेस्ट कर देता हूं जितने भी विविविवर्स देख रहे है पहली बात तो यह मैं आपको सजेस्ट कर देता हूं कि नीचे like का बटन आ रहा है उसे प्रेस कर दे उसका best benefit क्या है कि आपको इस तरह की वीडियोस हमारी और मिलते जाएंगे और हमारे चैनल को बे सब्सक्राइब कर दे अब दूसरी बात मैं यह करता हूं यहां पर कि जब भी आपस ऐसा question पूछा रहा तो आप बोलें कि मेरा plan सबसे पहला यह कि मेरा फर्स milestone, जो long term, short term है, that is completing this degree and then, मेरे पास जहां पे भी पूरी दुनिया के अंदर job opportunities available होंगे, I will apply on that और जहां पे भी मुझे job मिली, I will work on that और मेरी preference Germany होगी then second preference is Pakistan and then I can open towards European Union या UA या USA जहां पे भी आपने चाना है और जहारी बात है, यहां पे जिसके वारे में बात भी करेंगे, that is opportunity card आपने master's की degree कर ली what's next? interview के बाद आपको visa मिल गया, आप fly करके यहां पे आगया, obviously airline, सस्ती, महंगी, वो बाद में आप इस पे बात कर लेंगे but the first thing is, आपने degree मुकमिल कर ली उसके बाद आपको जर्मिनी में कौन सी opportunities available है अगर आपकी जॉब नहीं होती तो क्या कोई ऐसे category है कि आपको यहां पे stay करने का मौका मिल जाए for sure, so it's a super good category जिसका नाम है job search visa, jsv कहते हैं उसको job search visa का फायदा यह है कि एक दाव हमने पढ़ाई खतम कर ली, तो university आपके visa office को बताया थी कि यह बंदे ने पढ़ाई खतम कर ली है अब आप जान लो जो करने है वो आपका जो visa office होता है वो क्या करता है, आपको job search visa देता है जो कि 18 महीने का होता है वो यह ज़रूर चेक करते हैं कि आपके पास क्या इतने पैसे saved हैं कि आप 18 महीने रह सकते हो इस इस वेरी इंपॉर्टन और जो कि around 6-7 हजार यूरो बनते है डिपेंड करते हैं, अगर आपके पास कम पैसे हैं तो आप वो कम टाइम का visa देंगे बट वीजा मिलना यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया और कैनिडा और इधर उधर के हसाब से बहुत असान, इवन extension is very easy ऑस्ट्रेलिया में स्रिफ तीन महीने का visa extend होता है, यहाँ पर आपको 6-8 महीने लीगल यह 18 महीने तक का extend होता है तो you get a job search visa here that's super good उस job search visa के time में maybe you find a job तो आप वो job search visa convert करते हैं into a work visa और work visa की कोई specific category नहीं है बस main चीज़ यह है कि आपको अपनी field की job लेनी है एक certain threshold है 30 और 40,000 euro डिपेंड करता है कि आप कौन से field से तालक रखते हैं अगर usually लोगों के उसे अतनी salary होती है so once you have that salary it's super easy to get the visa अब Australia में होता है या UK में होता है आपको visa खरीदना पढ़ता है work visa यहां पर भी खरीदना पढ़ता है but it only cost 97 euros तो वो fee हुई है एक simple tax fee है secondly इसमें यह भी एक adding on that I can ask another question related to that वो यह है कि यार आपको visa मिल गया job आपको मिल गी आपने 30 to 40 thousand euro per year आपने criteria बताया कि इस पर आपको job मिल जाती है so आपको क्या लगता है कि आपकी degree के फॉरण बाद आपको permanent job मिलने के chances ज्यादा है या short term contract के हैं या long term contract के हैं मेरे ख्याल से अगर आप यहां पर आते हैं as a student और जब as a student job करते हैं अपनी field की आपको full time job मिलने बहुत असानी होती है you can find a job maybe in two months, three months it's super easy to do that जादा तर यहां पर जो पहला contract मिलता है वो दो साल का मिलता है contract मुझे for example पहली job में unlimited contract मिला था I don't know how even I did not know about it जब मुझे मिल रहता contract तो बाद में पता लगा था कि unlimited contract है तो यूजली दो साल का contract मिलता है और दो साल के बाद they do an unlimited contract with you उसमें छे महीने शुरू के probation period होता है जिसके अंदर वो check करते हैं कि आप उनके लिए सही हो और आप चेक करते हो कि वो आपके लिए सही है नहीं तो without any notice they can fire you या आप वो company छोड़ सकते हैं या वो आप company छोड़ सकते हैं otherwise you will have to leave in 3 months so पहले आपको contract maybe 2 साल का मिले and it's super common to do that आपको unlimited भी मिल सकता है contract मतलब वो कोई limit नहीं है क्योंकि 2 साल के बाद you decide on new terms क्या मुझे salary बढ़ा हो या मुझे ये करो वो करो something like this short term contracts यहाँ पर जो usually मिलते है full time job के वो इतने useful नहीं होते है क्योंकि for example अगर आपको short term contract एक bakery में मिल रहा है लेट से वो bakery वाला contract आप visa office को लेकर जाकर दिखाऊगे तो visa office नहीं मानेगा क्योंकि आपकी field नहीं है exactly और job हो जागी yes तो visa office नहीं मानता उस बात को but usually आपको दो categories की contract मिलते हैं आपकर सही हो गया अच्छा एक और question इसी इसी से related है job से related कि आपको job मिल गी है और आपने student as a student भी यहां पर 2 साल, 3 साल, 4 साल में जब भी आपने master complete it's totally up to you so after that PR जिसे हम permanent residence कहते हैं वो कितनी देर में मिल जाती है so it's super easy Germany के अंदर क्योंके I don't know how why it is like this लिकित अब़ी at this point in time it's super easy all you need is a job in your field and you need some German अगर आपके पास A1 जर्मन है तो आप 27 मन्स में this is a new law जो कि इसी साल implement हुआ है 27 महीने में आपको PR मिल सकती है which is unlimited visa आप चाहे जॉब करें आप लोन लें आप बिजनिस करें आप रिलांसिंग करें कुछ भी just in 27 मन्स 27 मन्स of job plus student no 27 मन्स of job only of job only okay student tenure news student tenures में शामिल नहीं है but student tenure शामिल है आपका पासपोर्ट के अंदर exactly so पहले में PR पर आप अगर आपके पास normal German है A1 German which is very basic जो कि आप सीख सकते है बहुँ सानी से आपको PR आपके पास 27 महीने में मिल जाती है अगर आपके पास B1 German है for example जो B1 पी सीखना को इतना मुश्किल नहीं है तो आपको 21 महीने के अंदर you are eligible to apply for the PR पासपोर्ट पे अगर मैं आ जाऊँ or maybe this is your next question exactly that was my next question चले मैं पूझ लेता हूं to be officially in the question scenario के जर्मनी में पासपोर्ट जो है तो तीन साल या दो साल आपने लगा है master में plus three years मतलब दो साल आप और इसमें आइड करें पांच साल आपके complete हुए then you can apply for the passport उसके लिए German language कौन से चाहिए B1 this is the catch अगर आपको पास efficient इतनी enough German language है जो के B1 के लाती है तो के तो आप पांस साल के अंदर passport के लिए eligible है apply कर सकते है अच्छा अब लेट से आपके पास A1 है तो it's seven years तो यह seven years ही बहुत जल्दी से गुजर जाते हैं इतना मसला नहीं होता है in my opinion आपको कितनी देर होगी या दुबारा मुझे छे साल होगे मुझे आप appointment दे दो so maybe they give you an appointment after one year maybe six months वो depend करता है आप कहां रह रहे हैं क्या सीन है once you apply फिर उसके बाद एक दो साल और लगते हैं आपके checks होते हैं यह पूरा process होता है कुछ documents दिखाने होते हैं so overall I would say five years plus sometime one and a half लगा one and a half लगा लेकिन उसके दुरान आपके पास वीजा तो होता है obviously for sure तो यह नहीं है कि पांच साल के पास आपका tenure खतम हो गया पांच साल का आपका वीजा भी खतम हो गया और आप जाके कह रहे हैं मुझे passport है ऐसा नहीं है अगर PR के बाद अगर आपको जर्मिनी में रहना है और आप कहते हो मैं जा रहा हूं कैनिडा या UAE जा रहा हूं या मैं चैह मैं ये पाकिसान जा रहा हूं I don't care तो आपको यहां पर एक आपके पास address होना जरूरी है registered address पाकिसान में domicile बोलते हैं या resident card एक वो होना जरूरी है number two आपको health insurance system में पैसे देते रहने जो कराओं 300-400 euro per month होते हैं तो as a student आपने बोला था कि 100 euro per month है student की health insurance हस्ती है as compared to job holder या non students so students के लिए Germany ने subsidized की विए health insurance आप वही सारी facilities ले सकते हैं आप normally किसी और के पास ले सकते हैं जो के आप job holders के job holders के हो या इवन आपके पासपोर्ट हो does not matter health insurance हर किसी के लिए same है आप free में doctor के पास आ सकते हैं सारे आपको जो emergency surgeries हैं वो आप free में करवा सकते हैं so students के लिए it's for sure 110 euros at this point और full timers के लिए जितना जादा हुआ पैसे कमाते हैं उतना जादा हुसे परसंटेज के लिए मैं आपको बता दे तो एक सोड़ा से सिनेरियो कि जब आपकी salary around 4000 euro जिसे इतनी है यह 3000 euro है तो उसकी percentage होती है जो आपकी social security plus health insurance में जाती है कि मेरा गले का अपरेट हुआ था यहां पे surgery होती है यह उनिवस्टी क्लेनिकम में यहां पे hospital है appointment लेने को time लगा था लेकिन on the other side I didn't pay even a single penny okay सिरफ 10 euro दिया था वो भी जो मैंने खाना खाया था exactly exactly कुछ देने होती है exactly wifi होता है और लो आते जाते है खाना बड़ा जबर्दूस होता है और hygiene का बड़ा किसम का इनोंने obviously Germany है secondly मैं COVID के दुरान था था so just imagine गले का परेशन COVID के दुरान so it was hectic for me लेकिन on the other side I didn't pay even a single penny yes और वहां पे सब कुछ पेओफ हो गया था obviously यहां पे एक और दोस्त है जिसका accident हो गया था Aptal Alhamdulillah वह ठीक है he didn't pay even a single penny ambulance each and everything was included in the insurance that's the best part about Germany yes Saif भाई से मेरा एक और question है कि अब हमें यह बताएं कि जब एक passport आप यहां पे apply करते हैं obviously 5 साल का आपने टन्योर पताया उसके बाद जब आपको passport मिलता है क्या आपको पाकिस्तानी nationality को छोड़ना पड़ता है या आप dual nationality रख सकते है so अभी Germany में नया law आया again this year और उस law के मताबिक आपको German nationality के साथ आप कोई और सी nationality रख सकते है इसमें पाकिस्तानी nationality भी आ जाती है अब they say क्यार मुझे कोई document नी चाहिए बस जो document में German passport के लिए चाहिए वह वाले सब्मेट करा दो so you can have Pakistani nationality as well as a German one so दोनों में आपका फाइदा यह होगा कि German nationality के साथ जब जर्मन passport मिलगा you can travel around the globe पाकिसानी nationality पाकिसान जाने के लिए वीजा की जरूरी पड़ेगी या नाइकोब वगरा क्या आपको जरूरी पड़ेगी और also you can buy agriculture land अगर आपको जमीन खरीदनी है उसका भी मसला नहीं क्योंकि startup करना है आपको कोई funding चाहिए तो आप बिल्कुल as a Pakistani पाकिसानी अप पाकिसानी आप पाकिसानी पाकिसानी निशनलिटी कैंसल कराते हैं तो आप लैंड खरीज सकते हैं रेजिदेंशल लेकिन आप अग्रिकल्चर लैंड नी ले सकते हैं basically that's a problem यह हम पाकिसान की बात कर रहें और जर्मिनी में जब आप पासपोर्ट ले ले लेते हैं obviously PR के उपर भी क्या आप start-up start कर सकते हैं yes for sure so start-up के उपर आपके पास सारे rights हैं जो के एक normal Germans के पास हैं PR के उपर only you cannot vote ठीक है वोट नहीं कर सकते हैं बाकि सारे आप loan ले सकते हैं business खोल सकते हैं कुछ भी जो freelancing कर सकते हैं job छोड़ सकते हैं जो करना चाहें कर सकते हैं only problem is आपके पास पासपोर्ट नहीं है और वोट नहीं लाइए passport लेंगे तो वोट हो जाएगा secondly आपको वीजे के चक्रों में नहीं पढ़ना पढ़ेगा ठीक हो गया अचा मुझे ये बताएं के जर्मिनी में long term अगर हम सोचें for example आपको job मिलगी job आपकी cancel होगी लेकिन PR आपकी retain है तो आपको इस बारे में information है कोई के जब आप दुबारा से job search पे जाते हैं PR आपके पास आगई job आपकी छूट गई है अब दुबारा से आप job search पे जा रहे है तो जर्मन government क्या आपको कुछ pay करती है to sustain your lifestyle yes for sure अगर for example आपकी job खतम हुई है तो आपको यहाँ पे एक पैसे मिलते हैं जिसको कहते हैं आर्बाइट लोस गैल्ट जो आपकी salary का 60% पैसे होते है net salary तो जो भी आपने क्योंकि आपने जो basically tax भर है वो आपकी insurance होती है कि अगर आप कल को आपकी job खतम हो जाती है तो government आपको पैसे देगी sustain करने के लिए so PR के अंदर अगर आपने job खुछ छोड़ी है तो आपको वो नहीं मिलते पैसे अगर आप वो company ने निकाल दिया है company बंद हो गई या something like this contract खतम हो गया contract खतम हो गया तब भी तब भी नहीं मिलना I see okay so इस पे मेरा थोड़ा सा kind of इक्तिलाफ होगा क्योंकि मेरे साथ यह scene हुआ था कि मैने PhD के अधरान मेरी job थी वो मैने शोड़ के thesis लिखना था श्रीमा के लिए contract खतम हुआ उसके बाद मैने ALG1 के लिए apply के and they provide me six month visa plus उनोंने मेरी salary का 70% or 60% रोड़ दिया so maybe this is the thing I'm इसको confirm कर लेंगे secondly यह है के जो PR के बाद आप दुबारा से जब भी कभी आप resign करते ने किसी job से you are not eligible for ALG1 yes because आपने छोड़ा है आपकी job थी it doesn't make sense कि आप आप दुबारा से job search करें until unless company आपको निका ले या आपका contract खतम होता है so that's one of the things और यह social security money होता है जो आपने अपनी salary से दिया होता है हमने student visa से लेके job, PR और यह सब कुछ discuss हमने कर लिया even though passport को भी discuss किया और अब कुछ negative points की तरफ जाते हैं जोने मैं negative नहीं बोलूँगा मैं यह बोलूँगा कि challenging points तो Germany में सबसे बड़े challenges कौन-कौन से हैं starting from your landing at the airport okay सबसे पहला जो आते है that is the language language है काफी heavy emphasis है on the life here रोज मरा जिंदगी में even आप कुछ दूद लेने जाएंगे तो उसको भी German आती होगी English आती भी होगी नहीं बोलेगा उनके बस एक है कि आप मुझे German बोलो मुझसे ताकि मैं जादे comfortable feel करता हूँ तो मेरे मुलक में आयए वो German बोलो भाई उससे है तो language is a very big barrier तो अगर आपको यहाँ पर grow करना है तो उसके लिए German language सीखना बहुत जरूरी है अगर आपको society का part होना है culture का part होना है आपको किसी local बंदे से मिलना है उसकी family से मिलना है तो they will prefer कि आपको German आती है German language जानी चाहिए for societal culture या आपको जब social होना है किसी के साथ लेकिन यह student visa के लिए या student होने के लिए जरूरी नहीं है not mandatory ना तो job के लिए जोब भी आपको English में करनी परते हैं आपको research की job यह आपको किसी company में उनका English culture होता but outside job hours you have to speak in German or at least you should know how to speak in German Yes and even I would add one quick point here कि even professional growth के लिए it's very essential कि आपको German आती हो ताकि आप German clients से बात कर सकें German colleagues से बात कर सकें so it's very important for that as well ठीक हो गया दूसरे negative point क्या हो सकता है आपके depression loneliness oh my god this is huge here कि मौसम यहाँ पर ऐसा होता है सरदी होती लोग घरों में रहते हैं गरों में रहते हैं गरे होता है और आठ महीने पाकिसानी standards के साफ़ से मेरे standards के साफ़ से कराची वाले मौसम के साफ़ से बहुत सरदी होती है भाई even April है मैं जैकेट पहने के घूम रहा हूं यहाँ पर मैं फुल स्रीज हुडी पहनी अंदर भी shirt पहनी है से बराबर से गुजर जाएगा देखेगा भी नहीं so that's a big thing here so loneliness, depression is not good it's a big challenge here मुझे एक बात बताएं यहाँ पे depression आपको कभी हुआ है कभी आप रोएं आपके बैठके यह कभी आप बहुत डीप सोचों में चलेगे हों Pakistani Student Association PSAs हर शहर में होती है, हर सूबे में होती है उससे फायदा ही होता है आप पाकिसानी लोगों से मिलते हो तो आप अपनी community साथ disconnect feel नहीं करते मेरे साथ हमेशा ऐसा हुए और I was very lucky कि मुझे हमेशा मेरे around में ऐसे देशी community मिल गई चाहे वो Indian या बंगलेदेशी भी उनके साथ भी आप बहुत connect करें So luckily I was very lucky रोया में एकसर हूँ क्योंकि कभी किसी याद आती ही घरवानों कि तो रो लेते हैं But apart from that कभी वैसे loneliness नी हुए कि यार मैं किससे बात करूँ एक दफ़ा on the other hand I will definitely say कि एक दफ़ा मुझे realization ही थी This was time of COVID जब इतना मिलना मिलाना इतना असान नहीं था और restrictions थी For five days मैं बस kitchen में जा रहा हूँ किसी से बात नहीं हो रही जब मैं student dorm में रह रहा था And I was like यार यह तो बड़ा गलत है 5 दिन होगे मैंने किसी बंदे से बात ही नहीं की That happens, exactly that happens But depression is normal here और इसको कैसे tackle किया जा सकता है मुझे पता है कि अगर आपको depression होता है या कुछ भी ऐसा होता है तो कमसकम अपने दोस्तों के एक list रखे हो जिनों आप हफते में कमसकम मिलो एक दफ़ा या दो दफ़ा या आप कम से कम calls पे बात करो पाकिसान के अंदर अपने दोस्तों के साथ बात करो उनके साथ in touch रो third one is कमसकम आप religion अपने से दूर ना हो अगर आप Muslim है तो नमाजों का ख्याल करें अगर आप किसी भी और religion से तालुक रखते हैं तो just imagine के इनका culture कितना जगरता से depression के बात होगे third negative point कौन साथ आपने खुदीम मेंशन कर दिया कि अकसर religion से दूरी हो जाती है क्योंकि यहां पे इतना culture नहीं होता अजान नहीं होती आपको reminder नहीं आता नमाज का आपके colleagues नमाज नहीं पढ़ रहे होते पाकिसान में नमाज पढ़ रहे हैं सब चीज हो रही है तो यहां पर उसके बाद यहां पर सब चीज खुली है alcohol खुली है Pakistan में आपने कभी alcohol देखी नहीं मैंने तो कभी नहीं देखी थी to be honest weed, cheat, सब चीज यहां पर legal है तो फिर वह मसला होता है यहां पर आगे क्योंकि socially सब चीज़े हो रही होती है तो आप कहते हो क्या यह भी तो कर रहे है तो इसमें क्या गलती है अक्सर लोग हट जाते है अपने religion से problem is के अक्सर आप ना भूल जाते हो क्यार, where are you from? So on the other side अगर मैं कहूँ इस point को लेकर चलू तो अपने आपकी roots को मत भूलो अपने culture को मत भूलो क्योंकि at the end आप नहीं याद रुखोगे ना लेकिन ये लोग याद रखते है आपके बालों का color बताता है आपके बालों का color बताता है कुछ bureaucratic problem है bureaucratic में क्या है? वीजा कभी कबार appointments देर से मिलती है Munich के अंदर accommodation नहीं मिलती बहुत महेंगी accommodation है ये हर शहर के अपने मसले हैं ये बढ़की बहुत local है localized मसले है अगर आपको वह मसले पता करने हो तो आप जो उस शहर में local लोग रह रहे हैं उनसे बात करें ज़्यादा आपको बहतर पता लग सकता है तो उसका तरीका कर यह है कि आप जिस भी city में जा रहे हैं वहां की पाकिस्तानी society का group join कर लें जैसे अगर आप जर्मनी में और आपने कौन-कौन से positions पे PSA कील को serve किया हुए जब मैं पहली दफ़ा जर्मनी आया मैं किसी को नहीं जानता था अब मैंने का यार मैं किसी को जानता नहीं हो मैंने Facebook पे search किया कील पाकिस्तान तो मुझे एक ग्रूप एक page मिला मैंने उनको inbox किया मैं आ रहा हूं मुझे रपा कोई जगह नहीं है मुझे पताओ क्या करना है विवर सूपर नाइस बंदे ने मुझे पहले जिन घर पे रखा मुझे रोटी बनागे खिलाई मैंने का ओ भाई ये क्या हो रहा है यार ये पाकिसानी बनना है तो मुझे पैसे लूट लेगा बट फिर मुझे रियलाइस हुआ कि यार ये तो इतने अच्छे लोग है ये तो फिरी में आपकी help करना चारहे है they are helping you to start your life here तो मुझे पता लगा ये क्या है मैं उनसे मिला और फिर उन्हें वेलकम पार्टी की उन्हें बुलाया और उन्हें बताया कि देखो हम ये लोग हैं हम सबकी help करते हैं ये हमारा structure है मैंने कहार मुझे भी इसका पार्ट बनना है why not तो पाकिसानी student association कील का मैं पार्ट बना as a volunteer about six years ago उसके बाद जब हर साल elections होते हैं फिर मैंने कहा रोके मुझे तब position भी लेनी है so why not let's do it सबसे पहले मैं तीन साल in fact दो साल in fact मैं मीडिया वाली position पर आ जिसके अंदर उनका facebook page manage करना लोगों से बात करना whatsapps जूरूब बनाना manage करना जो कोई इवेंट हो रहा है पाकिसानी का जैसे सबसे अच्छी बात है कि एद के इवेंट होते हैं रमजान में इफ्तार होते हैं फिर summers में barbecue करवाते हैं winters के अंदर किसी शेहर सारे लोग चले जाते हैं तो इस तरह के events हमनें करवाए so it was super nice and of course हर चीज़ का टाइम होता है so I did it for 3-4 years पर जब I said okay there are new people को chance दे ना चाहिए why not? so now there are new people there I think they are running it very well so you as a president also serve if I am not wrong? yes so for one year I did as a president because I didn't have the president's position I had the opportunity but I didn't have the opportunity because it adds responsibility so if I knew that I couldn't give a lot of time then it's better that you can give a chance that you can give a lot of time and that you can do that honestly exactly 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 yes this is a very good point they are almost always official official like you go to university in fact I think Pakistanis Keel society you go to university you go to Pakistan they have made international groups they have contacted people that this person is their contact information if you are from Bangladesh from India from Vietnam from Philippines they have talked to each student and they have talked to each student from the community and they are registered there and also for example PSA Keel event in university so they say okay let's take money exactly they have a fund there you give 200-200 euro they give you university space you can use the crockery you can use the sound system so all these things are very nice and these societies are almost always registered exactly that was the point because they get funding here on the societies and they support them because in the Pakistani community especially students they serve here and study and even jobs so they have great societies so they have great societies sahib bhai one of my very important question that is actually the last question you want to give them to the Pakistani students which kind of tips we want to give them to take home messages that they can do that they can easily admission in Germany and they can do good and safe рать the important thing we will know that our trust the second thing is if you have a passport then when helps you in the comments तो सवाल यह कब बनवार हुए यह कॉमेंट्स में लिख हुआ है अगर अभी भी आप नहीं लिखते तो फिर आपके पनी मरसी है इसके इलावा कॉन सी टिप है अचा उसके बाद यह क्योंके नियात हो चुकी है तो अब आपको ऐसे लाइक माइने लोग ढूंड़ने है जो आना चाहते हैं आप ऐसे फेस्बुक पे ग्रूपस हैं वाट्साइप ग्रूपस हैं ऐसे ग्रूपस जॉइन करें जो लोग साई लोग मिलके अप्लाए कर रहे हैं क्योंके वो फिर एक दूसरे पर चेक रखते हैं तुमने आइल्स दे लिया तुमने यह कर लिया तुमने आसान तरगी भी है कि don't go on to university ranking या बड़े-बड़े नाम आपने सुने होते लोग कहते हैं मुझे टी-उ म्यूनिक जाने है टी-उ बर्लिन जाने है साही है, it's okay, आपको जाना होगा, very good but वहाँ पर आपको admission भी मुशकल से मिलेगा उनके पार limited seats होती है, हर बंदा वहाँ पर apply कर रहा होता है तो please don't do that और Germany में एक चीज और बहुत important है कि यहाँ पर university ranking does not matter there is no official university ranking यार, यह university बहुत चीए so don't go on to ranking so apply to any university जहाँ पर आपके admission के chances भेता रहा हो और लोग कम universities में apply कर रहा हो so I would like to give this tip how to get the admission exactly, ranking के अगर बात की जहाँ, तो university of zurek जो switzerland के अंदर है, उन्होंने अभी announce किया है कि we are taking us out of any kind of ranking in the world yes, कि अभी आपके अपर बलीव नहीं करते yes, so Germany के अंदर भी यही सारा कुछ होने वाला बहुत जल्द, तो यह टिप जबर्दस्त है सह भाई, आप भी एक YouTuber हैं तो मैं आप से request करूँगा कि आप हमारे viewers को बताएं कि आपके YouTube चैनल पे क्या ऐसा है कि उन्हें उस YouTube चैनल को subscribe करना चाहिए और आपको follow करना चाहिए yes, so my YouTube चैनल नेम इस काल Desi to Abroad और नामी is saying everything, कि I am helping those Desi people, Pakistan, India, Bangladesh कि आपके आप बाहर कैसे जा सकते हैं मेरी website एक है DesiToAbroad.com जहां पर जाके आप road map देख सकते हैं कि आपके अगर मुझे जर्मनी जाना है मैं कौन से step पे खड़ा हूँ, मुझे क्या क्या documents चाहिए है, visa interviews क्या है and stuff like this. Last point मेरा ये है कि there's a Facebook group as well and also I run some WhatsApp groups जो कि मैं आपको बताया था कि ऐसे like-minded लोग हूने है तो उस WhatsApp group पे ऐसे like-minded लोग है विच के help you to come to Germany और आपको किसी consultant की जरुवत निया I don't charge any money for it number one, this is very important, other people are doing that but I don't think that's the right approach so I don't charge money for anything just join those groups and help yourself, don't help me मुझे कोई फायदा नियो, just help yourself और अगर आप चैनल को सबस्ट्राइब करेंगे for example, so it will help you to come to Germany and also ask questions लोग अकसर WhatsApp ग्रूप पे सवाल कर रहे होते हैं YouTube पे अंडर कॉमेंट में सवाल कर रहे होते हैं so I create small videos जहां पर I help you how you can navigate your life while coming to Germany that's all I want to help yourself, don't help me Thank you, sir, bye आपका बहुत शुक्रिया हमारे साथ time बताने के लिए और इतनी दूर हमारे लिए suffer करने के लिए और ये जो आज हमने podcast बनाए है इसमें सबसे बड़ा जो आप आपके लिए advantage है वो ये है कि आपके लिए हमने सारा procedure का road map बना के दे दिया है आपको path बता दिया आपको links दे दिया है हर एक चीज़ आपके सामने है वही अब भी नहीं आपने जर्मिनी के लिए ट्राइ करना तो कब करना है इस अब तो यू नाव सब्सक्राइब आर चैनल लाइक, शेर दिस वीडियो and you know that, the tip take care and Allah आफस